अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो का टॉपिक काफ़ी इंटरेस्टिंग है। आज आप जान पाएंगे कि वो ऐसे कौन से पॉइंट्स हैं जिन्हें देखकर हम आइडिया लगा सकते हैं कि हमारे फीमेल एग ले करने वाली है या वो ब्रीड की तरफ आने वाले हैं हमारे बर्ड्स। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, मैं आपको क्लियरली बताऊंगा और हंड्रेड परसेंट आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि आपके बर्ड्स कब ब्रीड करेंगे। तो शुरू करते हैं आज की इंटरेस्टिंग वीडियो को। लेकिन अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर रखें ताकि आपको बाकी वीडियोस की अपडेट भी मिल पाए। तो हमारी पहली निशानी और जो पहला पॉइंट है वो है आपके बर्ड्स का पेयर बनना। तो हमें kaisy मालूम होगा कि हमारे बर्ड्स का pair लग चुका है? तो आप देखेंगे जो आपके Australian parrots होंगे वो दोनों एक साथ स्टिक पर बैठेंगे, मेल और फीमेल दाना एक्सचेंज करेंगे, एक दूसरे के परों में खारिश करेंगे और सर को झटका कर मेल फीमेल के मुंह में फीड कराएगा। यानी कि फीमेल स्टिक पर बैठी होगी, मेल नीचे दाना खाएगा और जो भी आप उनको सॉफ्ट फूड देंगे या जो सीड मिक्स होगा मेल फीमेल को फीड कराएगा और मेल फीमेल के सामने सर को झटकेगा, यानी कि उसको शो कराएगा कि वो भी ब्रीड के लिए रेडी है और फीमेल भी ब्रीड के लिए रेडी हो जाए। तो इस तरह से आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि आपके बर्ड्स का pair लग चुका है और फीमेल बहुत जल्द अंडे ले करने वाली है। अब बात करते हैं दूसरे पॉइंट की, तो वो ये है कि जो आपके Australian parrots की फ़ीमेल होगी वो मटकी के अंदर झांकेगी, यानी कि सबसे पहले तो वो मटकी को तलाश करेगी, जो अपना ज़्यादातर टाइम मटकी के सामने गुजारेगी, यानी कभी उसके ऊपर बैठ जाएगी, कभी स्टिक के साथ ऊपर बैठ के उसके अंदर देखेगी, यानी कि सबसे पहले अपना डर ख़त्म करेगी कि मटकी के अंदर कोई ख़तरा तो नहीं है। इसमें आपने एक बात का ख्याल रखना है कि जब इस तरह का प्रोसेस आपके बर्ड्स के साथ हो रहा हो तो आपने उनको मुकम्मल प्राइवेसी देनी है, यानी कि फ़ीमेल को लगे कि यहाँ किसी किस्म का कोई ख़तरा नहीं है, अगर यहाँ पे मैं अंडे ले कर देती हूँ या मेरे बच्चे निकलते हैं तो मेरे बच्चों को किसी किस्म का मसला नहीं होने वाला, क्योंकि जब फीमेल को अच्छी तरह तसल्ली हो जाएगी तभी वो मटकी सिलेक्ट करेगी। अब बात करते हैं अपने तीसरे पॉइंट की, तो वो है मटकी के अंदर फ़ीमेल का बैठना, यानी कि एक बार जब उसको तसल्ली हो जाएगी तो फ़ीमेल ज़्यादातर टाइम मटकी के अंदर स्पेंड करेगी, यानी मटकी के अंदर बैठी रहेगी और कुछ टाइम के लिए दाना खाने के लिए बाहर आएगी, फिर मटकी के अंदर चली जाएगी। इस तरह से ये काफ़ी टाइम तक चलता रहेगा। इस तरह से आपको अंदाज़ा होगा कि फ़ीमेल को अब मटकी पसंद आ चुकी है और अब ये breeding की तरफ आने वाले हैं। तो इस कंडीशन में भी आपने अपने बर्ड्स की फीड का भी अच्छा ख्याल रखना है ताकि किसी किस्म के मल्टीविटामिन की कमी जो है आपके बर्ड्स के अंदर ना आए। अब आते हैं अपने चौथे पॉइंट की तरफ, जो कि है कि मेल अपना जो इंटरेस्ट होगा फीमेल के अंदर शो करेगा, यानी कि जब फीमेल मटकी सिलेक्ट कर लेगी तो मेल भी उसके साथ साथ रहेगा, उसके पीछे पीछे जाएगा, उसके सामने डांसिंग करेगा और जंपिंग करेगा। वो ये शो कराएगा कि वो भी breeding की तरफ रेडी है, यानी कि फ़ीमेल भी मटकी सिलेक्ट कर चुकी होगी और आपका बर्ड भी हीट पर होगा। तो इस तरह से भी आपको जब देखेंगे सुबह के वक्त तो आपके बर्ड बिल्कुल ऐसे कर रहे होंगे, इस तरह से काफ़ी टाइम तक चलता रहेगा। अब आते हैं पाँचवें पॉइंट और काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट की तरफ कि ये सारा प्रोसेस कब तक चलता रहेगा। अक्सर देखने में आया है कि कुछ फीमेल दो तीन दिन के अंदर भी मटकी सेलेक्ट करके अंडे देना शुरू कर देती हैं। अंडे देने से मुराद ये है कि मेटिंग का प्रोसेस शुरू हो जाता है, लेकिन कुछ फीमेल्स होती हैं जो कि हफ्ता या आठ से दस दिन भी लगा लेती हैं। ये आप पर निर्भर करता है कि आप किस किस्म का इन्वायरमेंट अपने बर्ड्स को प्रोवाइड करते हैं।
अगर आपने ऐसा माहौल दिया हुआ है अपने बर्ड्स का जिसमें बच्चे वगैरह उनको डिस्टर्ब करते हैं या आप ज़्यादातर टाइम बर्ड्स के साथ स्पेंड करते हैं तो हो सकता है कि फ़ीमेल कभी ब्रीड ही ना करे, उसको मटकी कभी पसंद ही ना आए। लेकिन अगर आपने मुनासिब प्राइवेसी दी तो दो दिन से लेके एक हफ्ते के अंदर फ़ीमेल मटकी सेलेक्ट कर लेगी और उसके बाद मेटिंग का प्रोसेस शुरू हो जाएगा। और हमारा छठा पॉइंट भी ये है कि जब आप देख लें कि आपका बर्ड मेटिंग कर रहा है तो आप तब आपको हंड्रेड परसेंट कन्फर्म हो जाएगा कि फ़ीमेल एक हफ़्ते से लेके आठ से दस दिन तक उसके अंदर एग ले करने वाली है, क्योंकि मेटिंग के बाद बर्ड ज़्यादा से ज़्यादा आठ से दस दिन के अंदर अंडे दे देता है। अगर आप अपने बर्ड्स को मेटिंग करते हुए ना देख पाएँ तो आप कुछ और चीज़ों को देखकर भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपके बर्ड्स का क्रॉस हो चुका है। नंबर वन पर यह है कि जब आपका बर्ड क्रॉस कर लेगा तो जो फीमेल के वेट का एरिया होगा काफ़ी फूल जाएगा। आप देख सकते हैं कि जब फीमेल क्रॉस करा लेगी तो उसके वेट का एरिया थोड़ा सा फूल जाएगा और जो उसकी ड्रॉपिंग में जो आपका साइज़ देखेंगे वो काफ़ी बड़ा हो जाएगा, यानी कि आम ड्रॉपिंग से फीमेल की ड्रॉपिंग का साइज़ बड़ा होगा। इस तरह से भी आपको पता चल जाएगा कि आपके बर्ड्स का क्रॉस हो चुका है। और जैसा कि मैं आपको स्टार्ट में बता चुका हूँ कि क्रॉस के आठ से दस दिन के बाद फीमेल अपना पहला अंडा लेकर देगी और जब फीमेल एक अंडा लेकर करती है तो अगले दिन उसका रेस्ट होता है, यानी कि एक दिन अंडा देगी फिर नहीं देगी, फिर उससे अगले दिन अंडा देगी। इस तरह से ये प्रोसेस चलता रहेगा और ये Budgies जो होते हैं तकरीबन चार से लेकर छः अंडों तक देते हैं। लेकिन अगर आप अपने बर्ड्स की अंडों की तादाद बढ़ाना चाहते हैं तो आप लेफ्ट वाली वीडियो देख सकते हैं, उसमें मैंने तफसील के साथ बताया हुआ है। लेकिन अगर आपने अपने बर्ड्स के लिए ब्रीडिंग फार्मूला बनाना है तो राइट वाली वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इंशाल्लाह मिलती है उन इन्फॉर्मेटिव videos में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह। और हाँ, कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा ताकि पता तो चले कौन कौन वीडियो पूरी देखता है और कौन टाइम पास के लिए आता है।